हेलो दोस्तों कैसे हुआ आप सब बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थी कि घर में कॉक्रोच हो गए है कुछ घरेलू तरीके बताईए इनको भगाने के लिए तो ऐसे ही कुछ घरेलू नुसके में आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही असरदार और 100% आपको इसका रिजल्ट मिल आते हैं पर उसे अगर अच्छे से यूज ना करो तो वह काम नहीं करती है तो चले वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो को पूरा दिखें पसंद आये तो दोस्त के साथ शेयर करना ना भूले तो हमारे घर में ऐसे कुछ चोटे-चोटे कॉक्रोच हो जाते हमें लग आप ले सकते हो जितना चाहे बना के रख सकते हो मैंने इसे खुड ट्राइ किया था बहुत बढ़िया मुझे रिजल्ट मिला अभी मेरे घर में एक भी कॉक्रोच नहीं दिखेगा और यह ज्यादा दिन तक भी आपको नहीं यूज करना है पस कुछ बातों का ध्यान रखन है तो इसे कैसे यूज करना है चलिए देखते हैं अब इसका मैंने थोड़ा सा ना पावडर बना लिया है अब हमें लेनी है नेप्तॉल की गोली जो कि सबके घर में होती है हम टॉलेट में बात्रूम में बद्बू हटाने के लिए रखते है या फिर कपडों में जो गिली इसलिए नहीं यूज किया क्योंकि बरतन से इसकी स्मेल है ना हटाने में बहुत टाइम लगता है पेपर तो हम फिर भी फेक दे सकते हैं तो अच्छे से थोड़ा सा पावडर बन चुका है और हाँ ये वीडियो आप किस गाउं से या शहर से देख रहे हो मुझे जल्दी स इसलिए तो क्यों लिया है देखे यहां पे हमें क्या करना इसको इस तरीके से फैलाना है जो हम यूज कर रहे है एक ऐसा तरीका है जो कि आप एक बार करोगे आपको बार बार करनी की ज़रुरत नहीं पड़ेगी साथी में कई अगर एकार बार फिर कभी हो भी तो आप इस दो बारा भी यूज कर सकते हो तो यहां पे देखे मैंने इसे फैला लिया है कॉटन को अब हमें क्या करना यह जो पाउडर है इसमें डाल देना इस तरीके से तीनों कॉटन के जो गोले है इसी तरीके से हम भर देंगे और यहां पे देखे जब हम यह तरीके यूज कर रहे सात ही में कुछ ऐसी खराब चीज będę हमारे घर बोड पड़ा है तो उसे भी हटाना है क्योंकि जो सीलन होती वहाँ कमाहोल बन जाता है। और कौक्रोच वही पर अंडे देते हैं, उसे भी हमें हटाना है, और एक बात का ध्यान रखिए, कहीं भी कोने में, इधर उधर आपको छोटे-छोटे मुंकी दाल जितने कहीं पर आपको काले-काले से निशान अगर दिख रहे हैं, तो वह आपके कौक्रोच के अंडे हो सकत तो उसे भी हमें जाडू से बिल्कुल क्लीन करना है तब ही जाके उसकी दूसरी जो एक होता है ना कॉलनी वो नहीं बनेगी क्योंकि एक काथ भी अंडा बज गया तो फिर से कॉक्रोज आ सकते हैं तो हमें इसे भी साफ करना है और जो बड़े कॉक्रोज गर में चोटे पानी नहीं है इसमें एक चीज मैंने एड की है जिसी की हमारे ये सोलूशन हमारा जो इनुसका है बहुत ज़दा असरदार हो जाता है तो यहां पे देखें मैंने ये जो गोले रेडी किये थे न अच्छे से कॉटन को चारों तरप से बंद किया है अंदर तो हमने पाउड थोड़ा सा पानी हलका सा रहने दीजिए बाकी इसमें से निकाल दीजिए और ये जो पानी मैंने उसके है न नॉर्मल पानी नहीं है क्योंकि इसमें मैंने डाला है नीम्बू का रस बिलकुल हमें आधा नीम्बू का रस चाहिए और आधा इसमें हमें पानी डालना है ये जो हमने गोले बनाए ना इसे सही तरीके से देखे कैसे यूज़ करना है ज्यादा तर हम देखते हैं जैसे हम लाइट आफ करते हैं और आदा घंटे के लिए हम अगर ऐसी छोड़ दो लाइट को आफ और अचानक से कीचन में जाओ या घर में जाओ पूरे फर्ष पे आपको कॉक्रोच दिखाई देंगे जो की दिन में कभी नहीं दिखते हैं तो हमें क्या करना है हमारी इस तरीके के जो बेख खुले पाइप है जालिया है उसके उपर ये वाले हमने जो कॉटन के गोले रेडी के ना उसे रखना है या फिर जैसे देखे सिंक के नीचे जहां भी थ तरीके से कॉक्रोच को भगा सकते है तो यहां पर मैंने एक कटोरी ली है उसमें हमें डालना है गेहू का आटा तो देखें गेहू का आटा मैंने दो चम्मच लिया है यहां पर जो हम बना रहे ना इसका जो मेजरमेंट है वो आपको सही लेना पड़ेगा तभी आपको इस CB किराना स्टोर पे या फिर जैसे मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगा और बहुत सस्ते में होता है और ये खास कर कॉक्रोच को भगानी के लिए बहुत जादा असरदार है और अगर आपके पास ये नहीं है नहीं मिल रहा है तो क्या आप यूज कर सकते हूँ वो भी मै यूज करते हैं और जैसे कि एक साल भर के लिए रखना होता है तो ये बोरीक ऐसर डाल के रोखोंगे बिल्कुल भी कीड़े नहीं होते है तो हमारे घर के और भी कीड़े भगानी के लिए हम इसे यूज कर सकते है तो यहाँ पे मैंने डेट चमच के करीब इसको लिया है त इसमें थोड़ा पानी डालके इसे अच्छे से मिक्स करना है और देखे कुई भी चीज जैसे कि मैंने कहा साफ सफाई तो हमें रखनी ही है तभी जाके जो हम यूज कर रहे हैं केमिकल या जो भी आप यूज करते हो गरेलूनुस के काम करते हैं क्यूंकि आपने देखा होगा एक अध कॉक्रोज दिखने लगे तो तुरंट दो चा दिन बाद आपको 20-25 कॉक्रोज दिखेंगे इतने तेजी से इनकी संख्या बढ़ती रहती है तो इने भगाना बहुत जरूरी है और ऐसा नहीं कि एक दो दिख रहे तो कोई बात नहीं तुरंट आप ये नुसका आने है और हाँ चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें ऐसे यूसफुल वीडियो में आपके लिए लाते रहती हूं इसे आप ज्यादा भी बना सकते हो जैसे कि आपके घर में कितने ज्यादा कॉक्रोज है उसके हिसाब से आप इसे बनाईए और जहां जहां आप को कॉक्रोज दिखाई देते हैं मतलब कभी दिखाई देते हैं रात में जैसे हम अचानक से जाते घर में तो उसकोने में जरूर डालिए या फिर जादा तर आप देखोगे हमारा जो कीचन प्लाटफॉर्म होता है उसी के उपर होते क्योंकि रात में हम थोड़ा खाना वो काम करेगा बाकी सफाई करके ये गोले वहाँ पे डाल दीजे गैस टोके नीचे गैस सिलेंडर के पास या फिर इसे फ्रीज के नीचे और कही घर में कोने है तो वहाँ भी डाल दीजे और आप देखे एक दो दिन में आपको इसका रिजर्ट भी दिखाई देगा बहु इसे यूसफुल वीडियो में आपके लिए लाती रहती हूँ और अहां पूरा वीडियो देखने के लिए दिल से थैंक यू